नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जिसका तीन शेयर साठ शेयर में कन्वर्ट होने वाला है। मतलब एक शेयर बीस शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। इस कंपनी का मार्केट कैप पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ करोड़ रुपया है और इसका मौजूदा कीमत दस हज़ार पाँच सौ पाँच रुपया है। बावन हफ्ते की बात करें तो सबसे कम कीमत तीन सौ तैंतालीस रुपया रहा है और इसका हाईएस्ट कीमत दस हज़ार पाँच सौ पाँच रुपया रहा है। इस स्टॉक का पीई पाँच सौ अस्सी है और इसका बुक वैल्यू तीन सौ तिरानवे है। यह कंपनी डिविडेंड नहीं देती है। इसका अंकित मूल्य दस रुपया है। पचास और दो सौ दिन के बीच मूविंग एवरेज की बात करें तो स्टॉक काफ़ी उससे ऊपर काम करता हुआ नजर आ रहा है। इसकी पेशेवरों की बात करें, मतलब प्रोस की बात करें तो पिछले तिमाही की तुलना में प्रमोटर होल्डिंग में पैंतीस प्रतिशत वृद्धि हुई है। कंपनी की औसत बिक्री वृद्धि पिछले दस वर्षों में अट्ठाईस प्रतिशत है। कंपनी की कार्यशील पूंजी की आवश्यकताएं पंद्रह हज़ार आठ सौ चालीस दिन से घटकर उन्नासी दशमलव छः दिन हो गई है। इसकी दोष की बात करें तो स्टॉक अपने बुक वैल्यू से छब्बीस दशमलव सात गुना पर कारोबार कर रहा है। हालांकि कंपनी बार बार मुनाफा बता रही है, लेकिन लाभांश भुगतान नहीं कर रही है। पिछले तीन वर्षों में कंपनी का इक्विटी पर रिटर्न दो प्रतिशत रहा है। कंपनी ब्याज लागत का पूंजीकरण कर सकती है। पिछले तीन वर्षों में प्रमोटर होल्डिंग में कमी आई है। कंपनी ट्रेडिंग सेक्टर से आती है और इस सेक्टर में कंपनी आठवीं सबसे बड़ी कंपनी है। कंपनी की सेल्स की बात करें तो 2021 में 6 करोड़, 2022 में जीरो बता रहा है और 2023 में 2 करोड़ की सेल की है। इसकी नेट प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट अभी जीरो जीरो बता रहा है, लेकिन टीटीएम में 10 करोड़ का प्रॉफिट बता रहा है। कंपनी के पास रिजर्व कैश अभी एक सौ तिरपन करोड़ रुपया का रिजर्व कैश है और कंपनी के पास डेप्ट मात्र 40 करोड़ रुपया है। कंपनी को डेप्ट फ्री कंपनी मान सकते हैं क्योंकि इस डेप्ट को कभी भी रिजर्व कैश से ख़त्म किया जा सकता है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो तिरपन तिरपन दशमलव सात नौ प्रतिशत प्रमोटर्स की होल्डिंग है, डी I I S की तीन दशमलव चार आठ प्रतिशत, गवर्नमेंट की इसमें होल्डिंग नहीं है और पब्लिक की होल्डिंग बयालीस दशमलव सात दो प्रतिशत है।
इस कंपनी का नाम एस सी मार्ट है। इसने एक अनुपात दस की रेशियो में स्प्लिट की घोषणा की है, मतलब एक शेयर आपका दस शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद एक अनुपात एक की रेशियो में बोनस की घोषणा की है, मतलब आपका एक शेयर दस शेयर में कन्वर्ट होने के बाद दसों शेयर पर एक एक शेयर का बोनस मिलेगा, तो दस शेयर बीस शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब यह हुआ कि आपका एक शेयर बीस शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा, तीन शेयर साठ शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा।